एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope अच्छे होंगे। Welcome to study with sumita. सबसे पहले मैं आप लोगों से माफ़ी मांगना चाहूँगी कि बहुत टाइम से मैंने वीडियो नहीं डाले हैं। एक्चुअली में कुछ प्रॉब्लम्स आ गई थी, मैं वीडियो अपलोड भी नहीं कर पा रही थी, तो उसके लिए सॉरी। और अब से पूरी कोशिश रहेगी कि डेली डेली ही मैं आपको वीडियो अपडेट करूँ, ठीक है? क्योंकि जीके के करंट अफेयर्स के आ, मैं आपको वीडियो डालूँगी ही डालूँगी। आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आई हूँ। जैसे कि नॉर्मली बहुत सारे लोग, बच्चे जो हैं, स्टूडेंट हैं, वो इन सब चीज़ों को पढ़ चुके होंगे, लेकिन फिर भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो हमसे छूट जाती हैं, जो हमें याद नहीं रहती हैं, उनका भी हमें याद करना बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आप किसी भी परीक्षा की चाहे तैयारी कर रहे हो, आज का टॉपिक जो है वह है भोजन में पोषक तत्वों की कमी से होने वाले रोग। हम जो भोजन लेते हैं उनमें कौन-कौन से पोषक, देखिए आज के टाइम पे क्या है, लोग जंक फूड ज़्यादा खाते हैं, बाहर का खाना बहुत खाते हैं, है ना? क्योंकि भाई जो बच्चे बाहर रहते हैं वो घर पे बना नहीं पाते हैं, तो बाहर हॉस्टल का खाना खा रहे हैं या बाहर किसी कैंटीन का खाना खा रहे हैं। अदरवाइज़ बाहर पढ़ने वाले बच्चे ज़्यादातर सुबह मॉर्निंग में घर से खाकर नहीं जाते हैं, बाहर जाते हैं तो बाहर का कुछ ना कुछ खाते हैं। तो हमारे भोजन में जो है बहुत सारे जो पोषक तत्व होते हैं, जो हमारी बॉडी को बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत होती है, वो हमें नहीं मिल पाते हैं। और उसका नतीजा क्या होता है, उन पोषक तत्वों की कमी की वजह से हमारे शरीर में बहुत सारे जो हैं रोग हो जाते हैं, ठीक है। तो अब वह रोग कौन-कौन से हैं, कौन से पोषक तत्व की वजह से रोग होते हैं और ऐसा हम क्या खाएँ भोजन में जिससे कि जो हमारे विटामिन्स हैं, हमारे जो पोषक तत्व हैं, जो हमारी बॉडी को चाहिए, वो क्या खाने से दूर हो सकते हैं। तो आज हम इसके बारे में जानेंगे। और ये इम्पोर्टेंट टॉपिक इसीलिए है क्योंकि इस टॉपिक से रिलेटेड किसी भी एग्जाम में क्वेश्चन आपको मिलेंगे। ना विश्वास हो तो आप वीडियो पूरा देखिएगा। ऐसे बहुत सारे आपको, मैं आपको टॉपिक बताऊंगी, ऐसे बहुत सारे आपको रोग बताऊंगी जिसके बारे में एग्जाम में पूछा गया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहला हमारा टॉपिक है भोजन में पोषक तत्व की कमी से होने वाले उनके रोग। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो कार्बो कार्बोहाइड्रेट की बात करते हैं। तो कार्बोहाइड्रेट क्या होता है? देखिए ऐसा होता है, लोग ना कार्बोहाइड्रेट के नाम से ही डरने लगते हैं कि भाई हम ये खाएंगे तो हम मोटे हो जाएंगे। देखिए कार्बोहाइड्रेट क्या होता है, उसमें मानते हैं कि एक एज बाद एक एज जो हो जाती है, मान लीजिए थर्टी फाइव या फोर्टी फाइव अबव, कार्बोहाइड्रेट जो होता है वो हमारी बॉडी में जो है फैट को भी बढ़ाने लगता है एक तरीके से। लेकिन उससे पहले आपको हमारी बॉडी को ज़रूरत हर चीज़ की है, लेकिन एक लिमिट में है। अगर हम ओवर कोई चीज़ लेंगे तो वो हमारी बॉडी के लिए, हमारे लिए जो है नुकसानदेह होगी। तो कार्बोहाइड्रेट देखिए सबसे पहले किस में पाया जाता है, तो कार्बोहाइड्रेट है आपके जो अनाज, जैसे कि गेहूँ वगैरह आते हैं, जो साबुत अनाज होता है, गेहूँ है, चावल है, है ना, साबुत अनाज है, फलियाँ हैं, आलू है, आपका पनीर है, पास्ता है, एक्सेट्रा, इन सब में जो है कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। अब अगर हमारी बॉडी में कार्बोहाइड्रेट की कमी हो जाए, मान लीजिए कोई व्यक्ति जो है ये सोचे कि कार्बोहाइड्रेट से जो है फैट बढ़ता है, कार्बोहाइड्रेट से जो है मोटे हो जाते हैं, तो हम ऐसी चीज़ों को छोड़ देंगे। तो जब हम छोड़ देंगे तो हमारे अंदर क्या होगा, उसकी कमी हो जाएगी और उसकी कमी की वजह से क्या होगा, बहुत सारे रोग जो है उत्पन्न होते हैं। उनमें से सबसे दो मेन इंपॉर्टेंट रोग हैं, वो है आपका सबसे पहला है आपका हाइपोग्लाइकेमिया और आपका केटोएसिडोसिस, ठीक है। नाम तो कुछ अजीब सा है पर भाई ये रोग तो है ही। तो ये जो है कार्बोहाइड्रेट से होने वाला रोग है, जो कि हमारी बॉडी में जब कार्बोहाइड्रेट कम होता है तब ये होता है। दूसरा महत्वपूर्ण आपका जो है प्रोटीन। प्रोटीन ज़्यादातर आप देखोगे बहुत सारे बच्चों में, बहुत सारे जो बुजुर्ग भी कह लो या युवा वर्ग कह लो, उनमें प्रोटीन की कमी पाई जाती है। प्रोटीन ज़्यादातर पाया किस में जाते हैं, तो हम सबसे पहले उसके बारे में बात करते हैं। तो प्रोटीन आपका जो है बादाम में, बादाम में आपके विटामिन ई भी होता है, लेकिन प्रोटीन भी होता है। अंडे हैं, चिकन है, दही, पनीर, जई, समुद्री भोजन, बीन्स और दालें, दूध और जितने भी दूध से बने हुए डेयरी उत्पाद होते हैं उन सब में प्रोटीन पाया जाता है, ठीक है। अब क्या होता है हमारी, अब जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था, कोई भी चीज़ हमारे शरीर के लिए जो है एक लिमिट तक होनी चाहिए। अगर हमारा प्रोटीन जो है हमारी बॉडी में ज़्यादा मात्रा में हो जाता है तब भी हमको रोग हो जाते हैं। अगर हमारी बॉडी में आ, मैंने देखा है, आ, मैंने देखा क्या है, मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ है कि जब हम प्रोटीन की चीज़ें बहुत खाते हैं, जैसे कि आ, अगर मैं अपनी बात करूँ तो मुझे प्रोटीन में आ, पनीर बहुत पसंद है, क्योंकि भाई मैं आ, ये अंडे, चिकन वगैरह, मैं नॉन वेजिटेरियन नहीं हूँ, वेजिटेरियन ही हूँ। तो मैं जो है आ, सोयाबीन की बरी मुझे बहुत अच्छी लगती है, पनीर अच्छा लगता है, दालें हैं, दही है, ये सब मैं बहुत मात्रा में खाती। आ, तो मेरे अंदर जो है प्रोटीन की काफ़ी मात्रा जो है हो गई। तो उसकी वजह से मुझे दिक्कत क्या हुई, उसकी वजह से प्रोटीन की अधिक मात्रा होने की वजह से मुझे यूरिक एसिड की दिक्कत हो गई। यूरिक एसिड भी जो है जब हमारी बॉडी में आता है, आजकल ये कॉमन हो गया है, बहुत सारे लोगों में पाया जाता है, क्योंकि यूरिक एसिड से हमारे जॉइंट पेन वगैरह दर्द होने लगता है, क्योंकि ये जो चीज़ें होती हैं ना, ये हमें जल्दी से पाचन नहीं होता है इनका, थोड़ी सी भारी होती हैं एक एज बात। लेकिन जो बच्चे हैं, जो नई उम्र के बच्चे हैं, वो देखिए प्रोटीन खाने के बाद अगर आप बादाम खा रहे हो, अंडे खा रहे हो, दही खा रहे हो, पनीर खा रहे हो, तो आपको फिजिकल एक्टिविटी बहुत करनी है। बच्चे क्या होते हैं, खेलते हैं, कूदते हैं, बाहर जाते हैं, तो उनका सब जो कुछ है पच जाता है। लेकिन हम बड़ों का क्या होता है, मान लीजिए मेरा काम है, मैं टीचिंग करती हूँ, तो मैं स्कूल जाती हूँ, वहाँ पढ़ाती हूँ, घर आते हैं घर का काम करती हूँ, मैं फिजिकल वर्क करती हूँ, लेकिन एक तरीके से एक खेलना दौड़ना जिसमें बहुत ज़्यादा एनर्जी वेस्ट हो रही है, तो मेरी एनर्जी शारीरिक ना होकर एक मानसिक एनर्जी ज़्यादा खर्च होती है। तो कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि वैसी जो फिजिकल एक्टिविटी है वो कम रही होगी या जो भी रीज़न हो, तो मुझे दिक्कत हुई। तो ये ऐसी दिक्कत बहुत सारे लोगों में होती है कि प्रोटीन की कमी से भी रोग होते हैं और प्रोटीन अगर आपकी अधिक मात्रा में आपकी बॉडी में हो गई है तब भी हमें रोग होते हैं। तो यहाँ पर तो हम बात फिलहाल आपके क्वेश्चन में ये पूछा जाएगा कि प्रोटीन भाई किस किस में पाया जाता है, तो आपको ये सारे पॉइंट्स याद रखने हैं। दूसरा आपसे क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग होता है, तो भाई प्रोटीन की कमी से आपके क्वाशियोरकोर और आपका मरास्मस जो है रोग होता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारा आयोडीन। भाई आयोडीन तो आप सबने सुना ही होगा, नमक में पाया जाता है ज़्यादातर आयोडीन। अब तक हमने यही सुना होगा कि नमक में जो है आयोडीन पाया जाता है, लेकिन आयोडीन की कमी से भी ज़्यादातर लोगों को, कॉमन लोगों को पता होगा कि कौन सा रोग होता है, तो सबको एक ही रोग रटा हुआ है, घेंगा रोग होता है, यही आप सबको भी पता होगा, है ना। तो चलिए देखते हैं आयोडीन किस किस में पाया जाता है। तो आयोडीन देखिए आपको एक तो आपके अंडे में, नट्स में, ब्रेड में, समुद्री शैवाल में और जो भी डेयरी उत्पाद होते हैं और आयोडीन युक्त जो है टेबल नमक, जिस नमक में आयोडीन पाया जाता है उस नमक में आयोडीन जो है पाया जाता है। ठीक है, अब आयोडीन अगर हमारी बॉडी में कम हो जाता है तो हमारे आ, किसका रोग हो जाता है भाई, एक तो जो फेमस ही है घेंगा, दूसरा एनीमिया। एनीमिया भी आयोडीन की कमी से होता है, लेकिन ज़्यादातर लोग जानते हैं कि एनीमिया जो है हमारी बॉडी में जब ब्लड कम हो जाता है, यानी कि जो लोह तत्व कम हो जाता है, हीमोग्लोबिन कम हो जाता है, तब हमें एनीमिया होता है, तब भी होता है, और आयोडीन की कमी से भी हमें एनीमिया होता है। फिर नेक्स्ट रोग जो है जो कि आयोडीन की कमी से होता है वह है आपका हाइपोथायरायडिज्म। ठीक है, तो ये भी आयोडीन की कमी से होता है। चलिए अब नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वह भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो कि एग्जाम में पूछा जाता है। फिर है कैल्शियम। कैल्शियम की कमी तो ज़्यादातर सबकी बॉडी में कहीं ना कहीं होती है, बहुत ही रेयर लोग ऐसे होंगे जिनकी बॉडी में कैल्शियम भरपूर मात्रा में हो। तो अब मैं बताती हूँ कैल्शियम किस किस में पाया जाता है। ठीक है, जिसके अंदर भाई कैल्शियम की कमी हो तो वो इन चीज़ों को खाकर अपनी कैल्शियम को बढ़ा सकता है। तो सबसे पहला तो है आपका खजूर। खजूर आपने देखा होगा मार्केट में जहाँ हम फलों की दुकान पे जाते हैं वहाँ पे छोटे-छोटे से पैकेट डब्बे वगैरह रखे होते हैं, ब्लैक कलर के होते हैं, इतने बड़े-बड़े मीठे-मीठे अच्छे लगते हैं, तो वो खजूर होते हैं। तो उन खजूर में काफ़ी मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है। आपका पालक है, बादाम है, सोयाबीन, अंडे, बीन्स, दाल, दूध, अन्य जितने भी डेयरी पदार्थ हैं, यानी कि जो भी दूध से बने हुए पदार्थ हैं, उन सब में कैल्शियम पाया जाता है। अच्छा, अगर बॉडी में कैल्शियम की कमी हो जाती है तो फिर कौन-कौन से रोग होते हैं? तो कैल्शियम की कमी से हमारी जो मांसपेशियां हैं, है ना, उनमें ऐंठन होने लगती है, यानी कि हमारे को ऐसे हम जब उठेंगे तो ऐसा लगेगा जैसे अकड़ से गए हैं, ऐंठन हो रही है, दर्द जैसा हो रहा है। ठीक है, और कम अस्थि घनत्व और हाइपोकैल्सीमिया नामक रोग भी कैल्शियम की कमी से हो जाता है। मेन रोग अगर हम माने तो कैल्शियम की कमी से हमारे बोन्स में भी पेन होने लगता है, जॉइंट पेन भी होने लगता है। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं सोडियम।
सोडियम किसमें पाया जाता है? तो सोडियम आपके पाया जाता है प्याज में, पत्ता गोभी में, शकरकंद में, ब्रोकली में, कद्दू के बीज में, अंडे और दूध में, इसमें सब में सोडियम पाया जाता है। अब सोडियम की कमी अगर हमारी बॉडी में हो जाती है तो हमको क्या दिक्कत रहती है? सबसे पहले तो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल संकट और तंत्रिकाओं और मांसपेशियों का अनुचित कार्य। अब जो गैस्ट्रो आपका जो पेन है वो आपका पेट जो है फूल जाएगा, आपको बहुत ज़्यादा गैस बनेगी, है ना, पेट टाइट टाइट सा लगेगा। दूसरा, हमारी जो मांसपेशियां हैं उनमें सब में जो है दर्द महसूस होगा, इनमें सब में पेन बढ़ जाएगा। ये सब हमारा सोडियम की कमी से भी होता है। ज़्यादातर जब ऐसे सिम्टम आते हैं तो लोग कहते हैं कैल्शियम की कमी है, तो कैल्शियम के साथ साथ सोडियम का भी हमें लेना चाहिए। अब सोडियम हमें जिन जिन चीज़ों में मिलता है, जैसे कि प्याज है, पत्ता गोभी है, शकरकंद है, तो हमें इन चीज़ों का उपभोग करना चाहिए। ज़रूरी थोड़ी है कि हम दवाई ही खाएंगे तब हमें कैल्शियम मिलेगी, तब हमें प्रोटीन मिलेगी या तब हमें विटामिन्स मिलेंगे। आप उन चीज़ों का सेवन करिए तो भी आपकी बॉडी को जो है ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। चलिए नेक्स्ट है आपका फास्फोरस। फास्फोरस भाई किस में पाया जाता है? तो फास्फोरस पाया जाता है आपका दूध, दही, सोया यानी कि जो सोयाबीन वगैरह होती है उसकी बरी है ना, और फलियां, साबुत अनाज, खाद्य उत्पाद में अगर बात करें तो आलू और मटर, इसमें भी आपके फास्फोरस पाया जाता है। ठीक है, देखिए हमारी बॉडी में सारी ही चीज़ों की ज़रूरत होती है। जब हम बाहर का खाना खाते हैं ना, तो बाहर के खाने से हमें ये पोषक तत्व नहीं मिलते हैं और इसी वजह से जो है हमारी बॉडी इतनी वीक हो जाती है कि बाहर की जो भी संक्रामक रोग होते हैं वो जल्दी हमारी बॉडी को जो है घेर लेते हैं। इसलिए हमें जल्दी सर्दी, जुकाम, फीवर, जब भी हम किसी संक्रामक व्यक्ति के संपर्क में आते हैं तो तुरंत ही हमें जो है उसका इन्फेक्शन हमें हो जाता है, क्योंकि हमारी जो प्रतिरोधक क्षमता होती है वह काफ़ी कम हो जाती है, क्योंकि हम बाहर का खाना खाते हैं या फिर हम जंक फूड ज़्यादा खाते हैं, है ना। तो इसीलिए हमें अपने को स्वस्थ रखने के लिए सबसे मेन तो हमें साफ़ सफाई तो रखनी रखनी है, भोजन में पोषक तत्व भी हमें अपने जीवन में शामिल करने ही चाहिए। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं हम विटामिन ए के बारे में। तो विटामिन ए किसमें पाया जाता है? तो आपके विटामिन ए जो है हरी पत्तेदार सब्जियों में, पीले रंग के जो भी फल होते हैं, पीले रंग के फल कौन-कौन से होते हैं भाई आपके बताइए, जैसे कि मैंगो है, है ना, और क्या है पीले रंग का, ऑरेंज, तो ऑरेंज आ जाएगा। पीले रंग का और कौन सा फल है? ग्रीन तो ग्रेप्स हो गए, और येलो कौन सा है?
हाँ, बनाना आ जाएगा, बाकी के मुझे याद नहीं आ रहा है, आप लोग देख लेना, ठीक है। पीले रंग के फल हैं, दूध है, मेवे हैं, टमाटर है, गाजर है, ब्रोकली है, इन सब में जो है विटामिन ए पाया जाता है। अब विटामिन ए से होने वाला रोग ये तो कॉमन है, सबको ही पता है कि रतौंधी रोग होता है। और रतौंधी रोग के अलावा जो भी हमारी आँखों से रिलेटेड, जैसे कि आँखों में खुजली होना, आँखों से पानी आना, या फिर धुंधलापन दिखना, ठीक है, या फिर हमारी थोड़ी सी आईसाइट वीक हो जाना, तो ये सारे जो रोग होते हैं, दृष्टि समस्याएँ, दृष्टि संबंधी, देखने से संबंधित जो भी समस्याएँ होती हैं वह हमारी विटामिन ए की कमी से होती हैं। अब बात करते हैं विटामिन बी की। विटामिन बी किसमें पाया जाता है? तो विटामिन बी पाया जाता है आपके साबुत अनाज में पाया जाता है, जो भी साबुत होते हैं, जैसे कि चावल है, गेहूँ है, है ना, दालें हैं, तो इन सब में जो है विटामिन बी पाया जाता है। दूसरा आपका फलियां, अंडे, हरी पत्तेदार जितनी भी सब्जियां हैं वह हैं, दूध और दूध से बने जितने भी आपके उत्पाद हैं उन सब में जो है विटामिन बी पाया जाता है। और विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो वह होता है बेरी बेरी। तो ज़्यादातर एग्जाम में पूछा भी जाता है कि भाई विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है, विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है, या विटामिन बी किन किन सब्जियों में पाया जाता है, या किन आ, किस किस अनाज में पाया जाता है, या अनाज के नाम दे दिए जाते हैं, उसमें पूछा जाता है कि भाई इस अनाज में कौन सा विटामिन पाया जाता है, है ना। तो ये सारी चीज़ें भी हमारे लिए इम्पोर्टेंट हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं विटामिन सी की। विटामिन सी जो है जितने भी खट्टे पदार्थ होते हैं, ठीक है, उन सब में विटामिन सी पाया जाता है, चाहे वह नींबू हो, संतरा हो, और जो भी आपके खट्टे फल हैं उन सब में विटामिन सी पाया जाता है। ब्रोकली में आपके विटामिन सी पाया जाता है, दूध है और आपके चेस्टनट है। मसूड़, इसकी कमी से क्या होगा, अगर आपके बॉडी में जो है विटामिन सी की कमी हो गई है तो हमारे मसूड़ों से खून आना शुरू हो जाता है। जैसे कि पेस्ट करते हैं तो आप देखते होंगे मसूड़ों से बच्चों के खून वगैरह आने लगता है, थोड़ा-थोड़ा, बड़े लोगों के भी आता है। तो या तो देखिए जब पायरिया रोग हो जाता है उसमें भी आता है, या फिर आपकी बॉडी में विटामिन सी की कमी होती है तब भी मसूड़ों से खून आना शुरू हो जाता है, और इसकी कमी से स्कर्वी रोग भी होता है। तो एग्जाम में ये दोनों तरीके से भी पूछा जा सकता है कि विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग आता है, होता है, तो आपको ये ऑप्शन में दोनों ही ऑप्शन मिल सकते हैं या फिर एक ऑप्शन भी मिल सकता है। नेक्स्ट है हमारा विटामिन डी। विटामिन डी हमारा किसमें पाया जाता है? तो विटामिन डी हमारा पाया जाता है मछली में, लीवर, अंडे की जर्दी में, पनीर, खट्टे फलों का रस में, सोया, दूध और अनाज आदि में जो है विटामिन डी पाया जाता है। अगर हमारी बॉडी में विटामिन डी की कमी हो जाती है तब क्या होता है? तब हड्डियों की अनुचित वृद्धि जो है होने लगती है और एक रिकेटस रोग होता है, वह हो जाता है। अच्छा, अगर मैं बात करूँ, आपको एक बात बताऊँ, जब हमारी बॉडी में कैल्शियम की कमी होती है, ठीक है, तो उसके साथ में जब हमारी हड्डियों से जुड़ा हुआ हमें कोई भी जब रोग होता है तो ज़्यादातर हम कैल्शियम लेते हैं। तो अदरवाइज़ हमें कैल्शियम के साथ साथ जो है विटामिन डी भी लेना चाहिए। विटामिन डी को बहुत अधिक मात्रा में नहीं लिया जाता है। नॉर्मली आपको विटामिन डी ज़्यादातर तो हमें सूर्य की जो सुबह मॉर्निंग की किरण होती है, अगर उसमें भी हम थोड़ी देर बैठ जाते हैं तो उससे भी हमें विटामिन डी मिल जाता है। लेकिन जब हमें कुछ ऐसा हड्डी का रोग हो जाता है जिसमें हमें ज़्यादा पेन हो रहा है, तो उसमें जब हम कैल्शियम डेली लेते हैं तो वीक में एक बार हमें विटामिन डी भी लेना होता है, जो कि हमें बहुत जल्दी इससे जो है आराम मिल जाता है। तो विटामिन डी जो है हड्डियों के अनुसूचित की वृद्धि और रिकेटस नामक रोग जो है विटामिन डी से होता है, इसको आप याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका विटामिन ई। विटामिन ई आपका किसमें पाया जाता है? तो विटामिन ई आपका पाया जाता है आलू में, शलजम में, कद्दू में, एवोकाडो में, अमरूद, जैतून, आम, जैतून और दूध, मेवे आदि में, मेवे और जो बीज होते हैं ना, खरबूजे के बीज हैं वगैरह, इनमें बीज में आदि में विटामिन ई पाया जाता है। बाकी का इसमें शायद विटामिन ई आपके बादाम नहीं लिखा है, पर बादाम में भी विटामिन ई होता है। तो विटामिन ई की समस्याएँ कौन-कौन सी होती हैं? तो विटामिन ई की कमी से जो समस्या होती है, सबसे पहले तो हृदय की समस्या, दूसरा हेमोलिसियस, ये रोग जो है विटामिन ई की कमी से होता है। नेक्स्ट है हमारा विटामिन के। तो विटामिन के किसमें पाया जाता है? तो विटामिन के आपके पाया जाता है टमाटर में, चेस्टनट में, ब्रोकली में, बीफ, काजू, मेमना में, ठीक है। अब इसकी रोग से, इसकी कमी से कौन सा रोग होता है? तो एक तो आम और दूसरा रक्त स्राव। आम यहाँ पे मतलब बात हो रही है आपके मेमना, आम में विटामिन के पाया जाता है, ये बताया है। रक्त स्राव बताया है, जो ब्लीडिंग वगैरह होती है, ठीक है, विटामिन के की कमी से जो अंदरूनी ब्लीडिंग जैसी चोट लगती है ना, तो बहुत ज़्यादा किसी किसी के एकदम से ब्लीडिंग हो जाती है, तो रक्त स्राव की समस्या इससे हो जाती है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं अपने यहाँ पे चैनल पे आपको जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन है बेस्ट से बेस्ट लेकर आती हूँ। जीके के क्वेश्चन मैं आप लोगों के लिए बता रही हूँ जो कि आपकी सभी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण है, और जीके के क्वेश्चन मैं आपके लिए एनसीईआरटी और ल्यूसेंट की बुक से ही लेकर आती हूँ, जो कि आप जो पढ़ेंगे कुछ भी ख़राब नहीं जाएगा, आपको ये क्वेश्चन मिलेंगे ही मिलेंगे। तो बस सपोर्ट करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा चैनल को, और वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर भी कर दीजिएगा। तो कल फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।